हे गाइस अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग? तो उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से हम भी बिल्कुल ठीक। Welcome back to my channel APNA ASHIYANA। तो गाइस आज आप सभी को जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो। तो आज जुम्मा है और मैं तैयार शैयार बैठी हुई हूँ, आप लोगों को दिख रही हूँ। आज हम कहाँ जा रहे हैं? आज हम जा रहे हैं स्कूल में। स्कूल में मीटिंग बिठाई गई है प्रिंसिपल से और I think March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, नौ महीने बाद फाइनली हम प्रिंसिपल का चेहरा देख पाएँगे। आज हम मिल पाएँगे प्रिंसिपल से। वो भी स्कूल के किसी रीज़न की वजह से मुझे प्रिंसिपल से मिलना पड़ रहा है। स्कूल वाले जो है ना, कुछ जैसे कि अपनी चीज़ें हम पे थोपे जा रहे हैं जो कि एज अ पेरेंट्स मुझे समझ में नहीं आ रही हैं। तो मेरी बहुत सारी बातें हैं जो मैं पेरेंट्स मतलब प्रिंसिपल तक करना चाह रही थी। तो मुझे ज़बरदस्ती करा जा रहा है कि मैडम आपको ये पे करना पड़ेगा, वो पे करना पड़ेगा। तो भाई एक लिमिट होती है हर चीज़ की, हर चीज़ का एक वो होता है तरीका और सलीका होता है। तो मैंने बोला कि मैं ये काम नहीं करने वाली हूँ, आप लोग प्लीज़ मुझ पर इस तरीके से प्रेशर ना डालें। तो उन्होंने कहा ठीक है फिर मैम आप ना प्रिंसिपल से ही बात कर लेना। मैंने कहा चलो फाइनली आप दिखाओ तो सही कहाँ है आपकी प्रिंसिपल। तो जी आज हम जा रहे हैं अपने बच्चों की प्रिंसिपल से मिलने के लिए फाइनली। तो मैं, नगमा और मेरे हस्बैंड और नगमा के हस्बैंड जा रहे हैं, हम चारों की मीटिंग बिठाई है। तो चलो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। और जो गलत चीज़ें हैं, गलत बातें हैं जो मुझे मतलब प्रिंसिपल से कहनी है, वो ये कि एक तो पहली बात ये कि ठीक है बड़ा स्कूल है तो इट मीन्स ये कि प्रिंसिपल इनविजिबल रहती है क्या बड़े स्कूल्स में? क्योंकि मैंने तो अभी तक कोई स्कूल ऐसा नहीं देखा, इवन गवर्नमेंट में भी हम बड़े स्कूल में भी पढ़े हैं, उसके बाद मैंने इनायत को भी पढ़ाया है, तो प्रिंसिपल एक हर वक्त सामने हमें दिखती थी। और हमारे जो भी अब जाहिर सी बात है बच्चों की यही प्रॉब्लम होंगी कि मैम बच्चों का इनडिसिप्लिन हो रहा है या कोई बच्चा उसके साथ मिसबिहेव कर रहा है, ये वो चीज़ें होंगी, वही कंप्लेंट होंगी। अब ये तो सास बहू के झगड़े तो प्रिंसिपल नहीं सुलझाएँगे ना, तो उनके लिए मैं नहीं कह रही, लेकिन स्कूल की प्रॉब्लम्स के लिए तो प्रिंसिपल वहाँ एट द मोमेंट होने चाहिए, बट नहीं दिख रहे हैं हमें। नौ महीने हो गए हैं लेकिन मेरे को कभी प्रिंसिपल नहीं दिखे हैं। ये, मतलब बात ये हुई थी कि अक्टूबर में फेयर लगा था स्कूल के अंदर, दिवाली फेयर, उसके अंदर सब बच्चों को आना था। तो मैंने और उसके अंदर फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड देने थे। तो मैंने बोला ठीक है दे दो। तो इनायत ने पार्टिसिपेट कर, मतलब इनायत को जाना था उस मेले के अंदर, तो वो इनायत गई। आफू को जब मैंने बोला तो अफू डर गई। अफू ने कहा मम्मा मैं नहीं जाऊंगी, मम्मा मुझे आपके बिना डर लगता है। और जो कि वो है बेबी फर्स्ट क्लास की है, तो वो इतना ज़्यादा नहीं, इतना ज़्यादा घूम फिर सकती। और मेरे चोट भी लगी हुई थी, तो मैंने और टाइमिंग ये थी कि सुबह वही स्कूल टाइमिंग थी, साढ़े सात बजे से शाम चार बजे तक बच्चों को वहाँ रहना था। तो बहुत लंबा टाइम था, तो बड़े बच्चे तो मैनेज कर लेते क्योंकि बड़े बच्चों को मज़ा करना था, फ़न था, झूले थे ये वो। अफू झूले में नहीं झूलती है, अफू को डर लगता है, अफू को वो चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, इतनी भीड़ से वो घबराती है। तो वो पार्टीज़ वगैरह में भी ना मेरे साथ ही रहती है। तो मैंने फिर इस अफू की मैम का भी फ़ोन आया कि मैम आप भेजो, सारे बच्चे जा आ रहे हैं। मैंने कहा, मैम, मैं बोल रही हूँ अफू को, लेकिन अफू खुद से मना कर रही है। मैम ने, टीचर ने भी अफू को बहुत समझाया, सब कुछ करा, लेकिन अल्फिया ने लास्ट मोमेंट तक यही कहा कि मैं नहीं जाऊँगी, मैं नहीं जाऊँगी। तो मैं, ठीक है, फिर मैम ने कहा, ठीक है मैम, आप देख लीजिए। वो नहीं गई। अभी एकदम से दिसंबर में आता है, हमारे पास सर्कुलर के जो बच्चे नहीं गए थे, लेकिन तब भी आपको चार्ज तो पे करना पड़ेगा। मतलब मतलब चार्ज पे करना पड़ेगा? मैंने कहा, क्यों करना पड़ेगा भाई? जब बच्चा नहीं गया तो मैं किस चीज़ का चार्ज पे करूँ? और अक्टूबर की बात आप दिसंबर में लेकर आ रहे हो कि नहीं, ये मैंडेटरी है मैंडेटरी है, पता नहीं क्या मैंडेटरी क्या होता है, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं उसी सिलसिले में जा रही हूँ। ऐसे ही जब हमने बच्चों का एडमिशन कराया था ना, तब हमसे बोला गया था कि हमने अप्रैल की फ़ीस पे कर दी थी, मई की फ़ीस पे कर दी, अप्रैल, मई, जून की फ़ीस जब मैं पे करने के लिए गई हूँ ना, तो इन्होंने बोला कि हमने फ़ीस बढ़ा दी है। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, हर स्कूल में बढ़ती है। तो उन्होंने कहा, मैंने कहा इस मंथ से ही तो बढ़ी है, तो इस मंथ की मैं बढ़ी हुई दूँगी। उन्होंने कहा नहीं, आपको मई की भी बढ़ी हुई फ़ीस यहाँ पर देनी पड़ेगी, जो अमाउंट बढ़ा है। अब मैं कहती, मैंने हैं ऐसा कैसे हो सकता है, मैं ये नहीं होता भाई, आप अगर मई में फ़ीस बढ़ा दो तो मई की तो लोगे ना। अब मैं जून में फ़ीस बढ़ाई है आपने, हमारे पास सर्कुलर जून में आया था, दस जून को आया था, तो आप दस जून के ही फ़ीस लोगे ना, आप मई की तो हम जमा करा चुके हैं ऑलरेडी, फिर उसमें क्या अप्रैल की भी हमने जमा करा दिया ऑलरेडी, लेकिन नहीं मानी। तब भी आसिफ जी ने बोला था कि प्रिंसिपल से बात कराओ, तो वो आउट ऑफ टाउन गई हुई, आपकी मीटिंग करा देंगे, आपकी मीटिंग करा देंगे। उन टाइम से इन्होंने हमसे तभी फ़ीस मई की बढ़ी हुई फ़ीस इन्होंने हमसे जून में ली थी, जबकि हर स्कूल में सर्कुलर होता है, अप्रैल में सबके बोर्ड लग जाते हैं कि कितनी फ़ीस बढ़ी है कितनी नहीं, ये होता है। इसमें मुझे नहीं समझ में आया। एक चीज़ और है, तो बहुत सारी बातें हैं जो कि मुझे स्कूल में करनी है, तो बस अब हम जाते हैं, देखते हैं मैं कर पाऊँ, मैं डर ना जाऊँ। बस मुझे ये लगता है कि प्रिंसिपल के आगे मेरे को ना डर ना लगे। वैसे ना मैं अपनी प्रिंसिपल से भी बहुत डरती थी, तो हम ना अपनी बातें, मैं प्रिंसिपल को देख के ना एक बार तो मैं बहुत छोटी थी, हम प्राइवेट स्कूल में ही पढ़ते थे, तो आई थिंक मैं फ़र्स्ट क्लास में रही होंगी, नहीं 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 मैं नर्सरी में थी, और मुझे इतना याद है कि मैंने प्रिंसिपल को देखा तो वो किसी बच्चे को थप्पड़ लगाया उन्होंने और दूसरे बच्चे का कान पकड़ा करा उन्होंने, सेकंड थर्ड के बच्चे के साथ था, और मेरा सुसु निकल गया था। <laughs> तो मैं इतनी डर गई थी उनसे, और वो खौफ जो है ना मुझे पूरा टाइम रहा है प्रिंसिपल से, वो इतना खौफ कि जब हम बड़े स्कूल में भी गए ना, सिक्स वगैरह में भी, तो मैं प्रिंसिपल के सामने कभी नहीं आती, तो मैं इतनी डरती थी, इतनी डरपोक टाइप की थी। तो खैर अब जब मैं इनायत के स्कूल में गई तो जब इनायत की प्रिंसिपल का नाम आता था ना, मेरे को इतनी दहशत आती थी ना, इतनी दहशत आती थी, वो तो ये होते थे तो ये बात कर लेते थे वो। फिर वो प्रिंसिपल इतनी अच्छी और इतनी हम्बल निकली ना, वो धीरे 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 जब मैंने उनसे बात करना शुरू करा, उनको प्रॉब्लम बतानी शुरू कर, पहले तो मैं लिख के देती थी, वो भी हिंदी में, तो जो मैंने बतानी शुरू करी, सब करा तो वो तो एकदम जस्ट like a फ्रेंड जैसी हो गई कि मैम आपको कुछ भी दिक्कत हो फिर मेरा डर जो है ना, वो इनायत की प्रिंसिपल से निकला है। मेरी प्रिंसिपल का डर इनायत की सैन जॉन की प्रिंसिपल से निकला है। और अब देखो यहाँ क्या होता है। तो बस चलते हैं छः मिनट का वीडियो ऐसे ही बन गया, ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। और वीडियो स्कूल में कुछ शूट नहीं करूँगी मैं, ना सफ़र का, ना उसका। बस अल्लाह पाक ठीक से जाओ और फैसला थोड़ा सा हमारे हक में बात पैसों की नहीं, बात है कि आप अपना एक एक ज़बान रखो, आप अपना मैनेजमेंट ठीक करो। दैट्स इट मुझे ये कहना है। ठीक है, मिलते हैं आपसे थोड़ी सी देर बाद। लड़की जो है चीज़ें लेकर आई है। क्या लिया आपको आपने?
बेस्टी और समोसा।
हम्म हम्म।
मम्मा दुनिया की बेस्ट मम्मा।
बोले मिलो बच्चा। हम बेस्ट मम्मा है। है मेरे फ़ोन में क्या हो गया ये?
क्या हुआ? बंद करो।
चलो नहीं अभी ठीक है चलो। चलो भैया चलो दो चोटी वाली।
और तो मैंने खुद ही का इनवाइट करा।
खुद ही को इन्होंने इनवाइट करा है। सेल्फ इनवाइट हुई है ये और ये बहुत खुश हैं। हम ऑफ़ उनसे आ गए हैं।
आ गई।
हाँ। तो या गाइज़ हम लोग आ चुके हैं घर पे और लंच भी हो गया है माशाल्लाह से पूरा। लंच में मैंने आके वहाँ से आने के बाद पहले तो सबसे पहले तो हम वहाँ से साढ़े बारह बजे तक आए। इनायत की थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं थी, उसको वॉमिट हो गया था तो मैम ने कहा आप इसको अपने साथ ले जा सकते हैं। इनायत को साथ में ले आए थे, अल्फिया वैन में ही आई हैं और आके फिर उसके बाद अच्छा मैं और मैं अकेले नहीं आए, वो वैन वाले भैया के साथ और बच्चों के साथ आया, शान शाह के साथ आया ना।
वो भी अकेले।
तो <clears throat> फिर क्या मैं कह रही थी? हाँ तो वहाँ से आने के बाद मैं अल्फी, मैं और इनायत एक साथ अब बाइक पे नहीं आते हैं तो बच्चे बढ़ रहे हैं तो मैं रिक्शा कर कर आ गई, इनायत अपने पापा के साथ बाइक पे आ गई। मैं आ रही थी, रास्ते में ही थी तो रिक्शे वाले ने इधर उधर बिठा दी, तब तक हाँ इनायत के पापा ने इनायत के लिए और मेरे लिए जूस बनवा के रखा था। फिर उन्होंने भी पिया, मैंने भी पिया, इनायत ने भी पिया, हम लोगों ने बस एक एक गिलास जूस पिया। उसके बाद जो मेरी बैंड बजी है ना भूख के मारे, क्योंकि हम लोग सुबह से बेड टी लेके गए थे, एक कप चाय और दो बिस्किट लिए थे मैंने, दैट्स इट, वो कुछ भी नहीं खाया था। और कॉन्वर्सेशन करते करते हमारा नंबर आते आते, काफ़ी पेरेंट्स आए हुए थे, तो हमारा नंबर आते आते काफ़ी देर हो गया था। वो भी जब आसिफ जी चिल्लाए हैं ना कि मुझे गुड़गांवा जाना है, आप लोग जल्दी करो, ला पानी दो, नाटक नहीं करो।
ऊपर रख देना। आता तेरे ये वाले हाथ पे तो लगे।
हम्म हम्म। इसको पहले रख करो, मेरी प्लेट रख करो। मैं इतनी थक गई हूँ ना, पता है, पहले हस्बैंड को दिया नाश्ता बना के, फिर मैंने खुद नहीं करा, फिर उसके बाद इनायत के लिए बनाया। फिर जब तक आयशा आ गई थी, मैंने कहा आयशा आप राजमा उबलने के लिए रखो फटाफट से, मैं फिर बनाऊंगी। राजमा राइस ही बनाने आज। हाँ जी,
ये गैस कैसे चला रखी हुई क्यों?
गैस चली हुई है?
हाँ हाँ।
हाँ, बंद पड़ी है।
जिसके अंदर वो जहाँ पे ऐसे वाला ऑरेंज कलर का है।
बंद है। तो बस हुआ ये कि फिर उसके बाद हमने खाना खा लिया और आज थी नगमा के घर पे कुरान खानी, जुम्मे का दिन था, उन्होंने कुरान खानी रखी थी वो, क्योंकि ये नगमा की जो ददिया सास है उनकी बरसी है कल, तो उसको ऑफ नहीं मिलेगा तो उसने आज की ही रख ली। और आज की कुरान खानी रखने का मतलब ये कि जुम्मे वाले दिन सभी अपने घरों में बिज़ी होते हैं। तो मेरे पास फिर फ़ोन आया कि बाजी आप आ जाओ। मैंने कहा बेटा मैं आ तो नहीं सकती हूँ क्योंकि मैं जस्ट राजमा बना ही रही थी। मैंने कहा बच्चे मैंने अभी तक ज़ोहर की नमाज़ भी नहीं पढ़ी है, आज तो बहुत लेट हो गया मेरे को, आप सिपारे बता दो कौन सा पढ़ना है मैं पढ़ दूंगी। तो कहनी ठीक है आप दो पारे पढ़ देना। पहले तो मैंने हामी भर दी, लेकिन जब मैं राजमा वगैरह बना के खाना वाना खा, मतलब खाना नहीं खाया था मैंने, राजमा बनाए, राइस बनाए, और फिर जब मैं नमाज़ पढ़ के फारिग हुई तो मैंने देखा बहुत टाइम होगा, तो मेरा शोल्डर भी पेन कर, मैंने कहा बेटा मैं एक पढ़ सकती हूँ दूसरा नहीं पढ़ सकती। फिर मैंने एक सिपारा पढ़ के रखा, फिर उसके बाद सूरह क्या पढ़ी, सूरह यासीन पढ़ी, उसके बाद फिर असर का वक्त हो गया, असर के वक्त के नमाज़ पढ़ के फिर मैंने अब लंच खाया है, है ना, बहुत लेट हो गया था ना हमें।
हाँ।
बच्चों बच्चों बच्चों। और इनायत को मैंने कुरान खानी में भेज दिया है, इनायत गई हुई है कुरान खानी में, अब वो मेरे पास रुका हुआ है।
और मैंने पार्टी भी करी।
इन्होंने पार्टी करी, इन्होंने मांगा था मम्मा से पेस्ट्री और समोसे जो आप लोगों ने देखे, मैंने उसका वीडियो ऐसी जब ये बोलती है ना कुछ चीज़ें मुझे बड़ा अच्छा सा लगता है। क्या बोलता है आपको मम्मा को?
आज दुनिया की बेस्ट मम्मा।
हाय जब ये बात बोल देती तो बस मुझे ऐसा लगता है मैं पता नहीं क्या ना कर दूं। और रही बात स्कूल में, तो स्कूल में बस यही है कि भाई पैसे तो देने ही पड़ेंगे, वो स्कूल है, वो इतने सारे लोगों को, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, इतना सब कुछ कर रहे हैं, दिमाग उनका हमसे भी ज़्यादा ही चलता है। उन्होंने कहा मैडम इतना नहीं, कुछ तो आप पे कर दो ना, कुछ तो पे कर दो, इतने सारे हमने आपके क्लॉज सुने हैं, आपकी बातें सुने, जो कि मेरी सारी जेन्युइन बातें थी जो मैंने बोली उनको। <clears throat> अब देखो क्या कितना हम कह रहे हैं एक एप्लीकेशन लिख के दो, तो बस अब एक एप्लीकेशन लिख के देते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता अल्लाह जाने। लेकिन भाई मुझे ये वाली चीज़ समझ में नहीं आया कि इंचार्ज बहुत अच्छे थे, लेकिन मुझे था कि मैं प्रिंसिपल से मिलूंगी, लेकिन हम आज भी प्रिंसिपल से नहीं मिले। इतनी टाइट सिक्योरिटी, मुझे ऐसा लगा मैं किसी प्रधानमंत्री से मिलने के लिए जा रही हूँ। हमें सबसे पहले गेट पर पहले एंट्री तो वो करनी ही पड़ती है, मान जाओ आपको। उसके बाद उन्होंने हमारा नाम लिया, बच्चे का नाम वो, फिर हमें एक पास दिया, फिर एक पर्ची सी दी, I card से पहना दिए, फिर हम अंदर गए हैं। अंदर जाके भी हमें वेटिंग रूम में बिठाया। वेटिंग रूम में बिठाने के बाद उसी दौरान हम सबसे हमारे फ़ोन ले लिए गए हैं। फ़ोन लेने के बाद वो हम पर्ची वहाँ सबमिट कराएंगे। उसके बाद दो पेरेंट्स एक साथ नहीं जा सकते, एक एक पेरेंट्स करके जाएगा। और गार्जियन में से जैसे अगर पेरेंट्स में से या तो मम्मी जाएंगी या फिर पापा जाएंगे, दोनों जने एक साथ नहीं जा सकते। भाई साहब इतना इतना कौन करता है।
इस ये स्कूल में यही होता है।
पापा तो आसिफ जी तो लड़ गए। आसिफ जी ने कहा नहीं मैं तो फ़ोन नहीं जमा करा रहा, क्यों कराऊँ, किस लिए कराऊँ, क्या लिखा हुआ है यहाँ लिखो ये वो। तो वो समझ गए, कह रहे और हम दोनों हस्बैंड वाइफ ही जाएंगे, एक जना क्यों जाएगा, एक बच्चे का एक पेरेंट्स तो एटलीस्ट अलाउ करो ना, एक पेयर।
सर प्रोटोकॉल है, ये है, वो है। हस्बैंड अड़ गए कि नहीं भाई, ना तो मैं अंदर जाने वाला विदाउट वाइफ के और फ़ोन भी सबमिट नहीं कराऊँगा। तो फिर वो प्रिंसिपल मतलब जो उनके इंचार्ज थी वो समझ गई तो उन्होंने कहा ठीक है सर, आप फ़ोन मत, फ़ोन सबमिट करा दीजिए, लेकिन आप दोनों हस्बैंड वाइफ मेरे पास आ जाइए। फिर हम बैठे, हमने अपनी बातचीत रखी, सब रखा तो अब देखो क्या होता है, क्या नहीं। बहरहाल तो बस यही सब था और मैं इतनी थक गई हूँ ना, इतनी थक गई, मैं तो थक गई भाई साहब।
मैं तो थक गई मैं तो फिर से थक गई मैं तो तीसरी बार थक गई।
मैं तो थक थक गई। तो अफू ने भी राजमा राइस खा लिए, हमने भी खा लिए हैं, आयशा ने भी खा लिए, सबने खा लिए। अब हम करते हैं थोड़ा सा अफू हिल रहा है कैमरा, वो दिक्कत होती है पता है सबको देखने में। अब हम करेंगे थोड़ा सा रिलैक्स, एक आध व्लॉग देखती हूँ किसी का, सुकून पाती हूँ और ये व्लॉग अपलोड करती हूँ आज शाम तक या फिर कल सुबह मैं अपलोड कर दूँगी, ठीक है। तो हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
नेक्स्ट ओके तब तक ले tata bye bye अल्लाह हाफिज।
tata, bye bye, अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत हम्म
लाइक से लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब करिए बाय। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो को। बाय।
और अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा अल्लाह हाफिज।